नमस्कार मैं पूजा वर्षिष्ट आप सभी का बोल्ड स्काई में स्वागत करती हूँ आप अक्सर शौच जाने से पहले पानी जरूर पीते होंगे क्योंकि कहा जाता है कि शौच जाने से पहले अगर आप पानी पीते हैं तो आपका पेट अच्छी तरीके से साफ हो जाता है लेकिन आपने कभी सोचा है कि अगर आप शौच जाने के बाद पानी पीते हैं तो क्या होता है या शौच जाने के बाद पानी पीना भी चाहिए या नहीं आपके ये तो सुना होगा कि पेशाब करने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना जाए क्योंकि जब हम मूत्र विसरजन करते हैं तो हमारी यूरिन थैली खाली हो जाती है लेकिन उसमें कुछ अवयव रह जाते हैं ये भीतर ही भीतर घूंते रहते हैं अगर इसे बीच पानी पी लिया जाए तो ये थैली के साथ पानी में नहीं घुल पाते हैं यही पत्री का कारण बनता है इसलिए पेशाब करने और पानी पीने के बीच का अंतर कम से कम आदे घंटे का रखना चाहिए लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि शौच से आने के बाद आपको पानी पीना चाहिए भी या नहीं तो हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि शौच के बाद पानी पीने से कोई नुकसान होता है या नहीं दरसल जब आप शौच से पहले पानी पीते हैं तो आपका पेड़ अच्छी तरीके से साफ हो जाता है और आपको मल त्यागने में आसानी होती है लेकिन जब आप शौच के बाद पानी पीते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है आपको बता दें कि आपको शौच जाने के बाद पानी पीने में कुछ देर का अंतर तो जरूर रखना चाहिए शौच जाने के बाद पानी पीने से आपके आतों की क्रिया रुक जाती है एसे में शौच जाने के बाद पानी पीने में कम से कम आदे घंटे का अंतर जरूर रखना चाहिए जैसा आप मूत्र विसरचन के बाद करते हैं, ठीक वैसा ही आपको शौच के बाद भी करना चाहिए फिराल इस जानकारी में इतना ही ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल बोर्ट स्क्राइक और सब्सक्राइब जरूर करें